Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे about the medicines box. Medicines box मतलब कि FIRST AID KIT, कि जिसको हम यूज़ करते हैं PRIMARY CARE प्रोवाइड करने के लिए। तो जो हमारा FIRST AID KIT होता है कि जिसको हम PRIMARY CARE मतलब कि हिंदी में कहे तो उसको प्राथमिक उपचार जो हम कहते हैं, तो प्राथमिक उपचार के लिए घर पे ये दवाइयाँ जो है आपको ज़रूर से रखनी चाहिए कि जो हम आज के ये वीडियो लेक्चर के अंदर डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो शुरू करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। Expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Thank you for be in a 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. For test series and study material contact on 9016312020। तो सबसे पहले समझिए कि what is the first aid. First aid क्या है? तो फर्स्ट एड को हिंदी में हम कहते हैं प्राथमिक उपचार, कि जब किसी को, अ, माइनर या फिर कोई सीरियस, अ, बीमारी होती है या फिर कोई इंजरी होती है, तो उसके दौरान हम जो है उनको इमीडिएटली जो भी कोई ट्रीटमेंट देते हैं तो उसको हम कहते हैं फर्स्ट एड। The first aid is the first and immediate assistance given to any person suffering from either a minor और सीरियस इलनेस और इंजरी। कि कोई भी पर्सन को समझो कि कोई इंजरी हुई है या फिर अचानक से कोई उसको बीमारी हुई है कि जिसको हम कहते हैं इलनेस, तो उस वक्त ज़रूरी है उसको फर्स्ट एड प्रोवाइड करना। तो फर्स्ट एड को हम कहते हैं कि जो प्राथमिक उपचार जो हम करते हैं किसी भी पर्सन का, तो यह है फर्स्ट एड। और उसके काफ़ी बेनिफिट्स है कि वाई इट इज़ नेसेसरी, कि फर्स्ट एड क्यों ज़रूरी है, प्राथमिक उपचार करना क्यों ज़रूरी है, कि जिसके कारण जो है care provided to preserve the life, या फिर दूसरे वर्ड में हम कहें तो किसी भी पर्सन की जो लाइफ है वो हम सेव कर सकते हैं, we can save the life. साथ में ट्रीटमेंट हो जाती है minor, prevent the condition from worsening and more serious. समझो कि समझो कि कंडीशन जो है वो माइनर है और माइनर कंडीशन में ही आप समझो कि फर्स्ट एड दे देते हैं तो आगे जाके वो कंडीशन ज़्यादा सीरियस नहीं होती और वहाँ से ही वो प्रॉपर काफ़ी, अ, तरीके से वो हो जाती है कंट्रोल। तो इंजरी या फिर इलनेस से या फिर कोई भी मेडिकल कॉम्प्लिकेशन से, उसके अंदर जब हम वो कंडीशन माइनर हो तभी फर्स्ट एड देते हैं तो वो काफ़ी हद तक हम कंट्रोल कर लेते हैं, जिसके कारण we can promote the recovery कि कोई भी पर्सन की जो रिकवरी है वो हम करवा सकते हैं, या फिर we can save the life, जो उसकी लाइफ है वो हम सेव कर सकते हैं। तो ये है benefits of the first aid की, ये है हमारा फर्स्ट एड के जिसको कहते हैं हम प्राथमिक उपचार। तो FIRST AID KIT और उसके रिलेटेड जो MEDICINE BOX, तो a small box containing item such as bandages, क्या आप उसके अंदर बैंडेज रखते हैं, प्लास्टर्स रखते हैं, antiseptic wipes for use in giving the help to sick और injure person until full medical treatment is available. कि जब उसको कोई इंजरी हुई है तो या फिर कोई ऐसी मेडिकल कंडीशन है और जब तक पेशेंट को हम हॉस्पिटलाइज ना करें तब तक कहीं पे भी जब उसको फर्स्ट एड जो देना है प्राथमिक उपचार, तो उसके लिए ये बॉक्स के जिसके अंदर हम अलग-अलग मेडिकेशंस एज वेल एज जो टूल्स जो कहते हैं वो रखते हैं। This kit help to provide primary care and save the life of any person in a emergency. तो ये किट के अंदर ऐसे हम अलग-अलग चीज़ें रखते हैं कि जिसके कारण मेडिकल, अ, कली जो हमें उसको जो उपचार देना है वो हम कर सकते हैं, उसके ट्रीटमेंट कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं अब कि FIRST AID KIT के अंदर कौन से टूल्स होने चाहिए। कि जैसे कि हम टूल्स की जो बात करते हैं कि कोई भी जब वर्क परफॉर्म करना हो तो उसके लिए सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है टूल्स की। तो फर्स्ट एड के किट के अंदर कौन से टूल्स रखना जरूरी है, तो जिसके अंदर रहेगा सीजर्स आप रख सकते हैं कि प्रॉपर जो है वो वहाँ पे सीजर होनी चाहिए कि जब कटिंग करना हो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सर्जिकल कॉटन है, फिर सर्जिकल कॉटन गेज आते हैं वो, surgical gauge, surgical tape available होती है, सर्जिकल ग्लव्स वगैरह, मास्क है, and plaster in variety of different size and shape की ये जो है उसको हम कहते हैं प्लास्टर्स। तो ये जो सर्जिकल प्लास्टर्स आते हैं वो खास आप घर पे रख सकते हैं। फिर ये मास्क है, ग्लव्स वगैरह है, तो ये सब जो है वो ज़रूर से रखने चाहिए। तो ये है जस्ट इंट्रोडक्शन। अब ये सभी चीज़ों को हम डिटेल में समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए कि medicine for the dressing purpose, कि अगर समझे कि किसी को इंजरी हुई है तो जो ड्रेसिंग करना होता है, फर्स्ट एड करना होता है, कि जो हम मलहम पट्टी करना ऐसा बोलते हैं हिंदी के अंदर सिंपली। तो जब मलहम पट्टी जब करनी होती है किसी की, अच्छे से उसका ड्रेसिंग करना होता है, तो सबसे पहले ज़रूरत पड़ती है ये एंटीसेप्टिक सॉल्यूशंस की। तो एंटीसेप्टिक सॉल्यूशंस के अंदर हम अलग-अलग सॉल्यूशंस रखते हैं and they are apply to clean the wound और injury to inhibit the microbial growth, कि वहाँ पे माइक्रोबियल ग्रोथ ना हो, बैक्टीरिया की ग्रोथ ना हो, उसके लिए वो जो इंजरी वाला जो पोर्शन है या फिर जो वाउंड है उसको हम अच्छे से क्या करते हैं, क्लीन करते हैं। तो ये क्लीन करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन जो है वो होना, और ये एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन को यूज़ करके हम ये वाउंड को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो बहुत सारे ऐसे एंटीसेप्टिक क्लीन्स अवेलेबल होते हैं, एज वेल एज ये स्पिरिट भी आप रख सकते हैं घर पे, कि जो सर्जिकल स्पिरिट होता है वो भी FIRST AID BOX के अंदर होना चाहिए, कि जो हमारी FIRST AID KIT है। तो जो सर्जिकल स्पिरिट आता है या फिर जो हम ये एंटीसेप्टिक सॉल्यूशंस की, जैसे सेवलॉन का ब्रांड्स आता है, डेटॉल है, ऐसे बहुत सारे अलग-अलग फेमस ब्रांड्स भी है कि जो हमें एंटीसेप्टिक सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं। फिर वाउंड को अच्छे से क्लीन करने के बाद वहाँ पे हीलिंग प्रोवाइड करने के लिए हम अप्लाई करते हैं एंटीसेप्टिक क्रीम को। तो एंटीसेप्टिक क्रीम के अंदर अलग-अलग क्रीम्स आप लगा सकते हैं, जैसे कि सोफ्रामाइसिन आती है, सेवलॉन का एंटीसेप्टिक क्रीम आता है, एज वेल एज जो बेटनोवेट है स्किन क्रीम, उससे भी हम माइक्रोबियल ग्रोथ जो है वो प्रिवेंट कर सकते हैं कि जब किसी भी तरह का ये वाउंड या फिर हीलिंग होता है। तो ये है ड्रेसिंग पर्पस के लिए MEDICINES कि जो आपको ज़रूर से रखनी चाहिए in for the first aid. तो ये हो गई MEDICINES, बट कौन से टूल्स या फिर जो सैनिटाइजेशन के लिए जो सैनिटाइज़र भी साथ में रखना चाहिए उसी के अंदर, तो ये है हैंड सैनिटाइज़र। उसके बाद देखिए कि टूल्स फॉर ड्रेसिंग पर्पस, अब ड्रेसिंग करना है किसी भी पर्सन को तो कौन से टूल्स जो है वो रखने पड़ेंगे।
तो टूल्स के अंदर हमें ज़रूरत पड़ेगी सीजर्स की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको अच्छे से सीजर रखनी है कि जिससे समझो कि ये बैंडेज को अच्छे से कट करना है आपको, फिर कॉटन गेज को कट करना है, ये जो पट्टी आती है, टैप आती है, उसको कट करना है, तो उसको अच्छे से कट करने के लिए सीजर्स की खास ज़रूरत पड़ेगी। फिर जो सर्जिकल कॉटन होता है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो सर्जिकल कॉटन, तो ये सर्जिकल कॉटन भी ज़रूर से होना चाहिए FIRST AID BOX के अंदर, एज वेल एज जो MEDICINES के बॉक्स के अंदर। सर्जिकल कॉटन बैंडेज कि ये जो आप देख सकते हैं ये है कॉटन के बैंडेज। तो ये बैंडेज ज़रूर से जब इंजरी होती है या फिर काफ़ी ब्लीडिंग होता हो पेशेंट को, तो उस वक्त ये बैंडेज जो है वो काफ़ी हेल्पफुल रहती है। फिर सर्जिकल जो गेज होते हैं वो ख़ास ज़रूरी है। फिर कॉटन स्टिक स्वैब, तो ये आप देख सकते हैं कॉटन स्टिक स्वैब। फिर ये सर्जिकल जो गेज होते हैं जिसको हम कहते हैं कि पट्टी बांधना, कि जो पट्टी बांधी जाती है जब हमें कोई इंजरी होती है कहीं पे भी, तो ये जो पट्टी बांधी जाती है वो कॉटन स्टिक का जो स्वैब होता है वो भी साथ में रखना चाहिए। और सर्जिकल गेज, फिर ये सर्जिकल टैप, ये वाला जो आप देख रहे हैं ये है सर्जिकल टैप की वो भी रखना चाहिए। सर्जिकल ग्लव्स की समझो कि आप किसी पर्सन को फर्स्ट एड दे रहे हैं तो ज़रूर से हैंड ग्लोव्स लगा कर ही साथ में सर्जिकल मास्क पहनकर जब आप उसका उपचार करोगे प्राथमिक, तो काफ़ी बेनिफिशियल रहेगा। और साथ में plasters in variety of different size and shape की ये जो है प्लास्टर्स की ज़रूरत पड़े कई बार प्लास्टर्स भी लगाना पड़ता है, तो ये प्लास्टर्स भी हम इंक्लूड कर सकते हैं हमारे FIRST AID BOX के अंदर, FIRST AID KIT के अंदर, कि जो हमारा MEDICINE BOX है। तो ये हो गए टूल्स फॉर ड्रेसिंग पर्पसेस। अब जो कुछ इंस्ट्रूमेंट्स रखना जरूरी है कि FIRST AID KIT के अंदर कौन से इंस्ट्रूमेंट हम रखें, तो ये thermometer to measure the body temperature at home, कि घर पे ही समझो कि आपको बॉडी टेम्परेचर मेजर करना है तो थर्मोमीटर खास रखना जरूरी है। फिर glucometer for blood sugar measurement, कि ये जो ग्लूकोमीटर यहाँ पे हम देख रहे हैं, तो ये ग्लूकोमीटर हम यूज़ करते हैं खासकर ब्लड शुगर मेज़र करने के लिए, कि अगर समझो कि घर पे कोई डायबिटीज़ का पेशेंट है तो डायबिटीज़ के पेशेंट के लिए खास ज़रूरी है कि अगर कई बार शुगर इंक्रीज हो जाता हो, शुगर डाउन हो जाता हो, तो घर पे ही आप ये ग्लूकोमीटर से चेक कर सकते हैं। फिर ब्लड प्रेशर मेजरमेंट डिवाइस कि अगर किसी को ब्लड प्रेशर रिलेटेड प्रॉब्लम है तो ये ब्लड प्रेशर का जो मेजरमेंट वाला जो इंस्ट्रूमेंट आता है वो रख सकते हैं। नेबुलाइज़र की जो नास लेने के लिए खासकर, and asthma form for asthma patient and oximeter. तो यहाँ पे जो हम ऑक्सीमीटर देख रहे हैं वो भी आपको समझो कि ज़रूरत है तो वो भी आप इंक्लूड कर सकते हैं FIRST AID KIT के इंस्ट्रूमेंट्स के अंदर। तो ये डिपेंड ऑन you है, आपकी चॉइस के समझो कि थर्मोमीटर तो प्रायोरिटी है, बट अगर घर पे डायबिटीज़ का पेशेंट हो तो ग्लूकोमीटर ज़रूर से रखें। ब्लड प्रेशर का प्रेशर है और ब्लड प्रेशर रिलेटेड कोई पेशेंट है और फ्लक्चुएशंस रहते हैं ब्लड प्रेशर के अंदर, तो घर पे ही आप जो है वो चेक कर सकते हैं कि जिससे PRIMARY CARE जो है वो आप प्रोवाइड कर सके और जिससे पेशेंट की लाइफ सेव हो कर सके। फिर वाइटल साइंस मॉनिटर करने के लिए ऑक्सीमीटर या फिर जो अभी डिजिटल वॉच वगैरह आती है कि जो अलग-अलग वाइटल साइंस आपके मेज़र करके देती है, वो भी आप रख सकते हैं आपके पास। फिर FIRST AID KIT के अंदर आप MEDICINES की बात करते हैं कि जो कैसे MEDICINES के जो नॉन प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स रहती है कि डायरेक्टली आप आपको ओवर द काउंटर PHARMACY पर से मिल जाती है कि you can taken from the pharmacy, कि जो PHARMACY या फिर मेडिकल स्टोर हम कहते हैं, केमिस्ट एंड ड्रगिस्ट कहते हैं, वहाँ से ले सकते हैं आप। That are fever के लिए FIRST AID KIT या फिर MEDICINE BOX के अंदर ज़रूर से रखिए paracetamol as well as ibuprofen. Pain killers के तौर पे हम देखें तो एसिक्लोफेनेक है, उसके अलावा जो डाइक्लोफेनेक आर द इनफ, कि जो एसिक्लो एंड डाइक्लोफेनेक सोडियम जो है इनफ है पेन किलर्स के तौर पे, कि समझो कि कोई भी टाइप का पेन होता है आपको तो ये पेन किलर इनफ रहते हैं कि एसिक्लोफेनेक है, डाइक्लोफेनेक है तो वो इनफ है to reduce the pain sensor. Even समझो कि आपको टूथ पेन हो रहा है अचानक से तो भी एसिक्लोफेनेक का जो टैबलेट है उससे PRIMARY CARE के तौर पे आप जब तक डेंटिस्ट के पास ना जाए तब तक आपका जो पेन है वो एसिक्लोफेनेक लेकर रिड्यूस कर सकते हैं। इवन अचानक से कोई, अ, पैर में आपको मसल्स क्रैम्प हुआ है, मसल्स में इंजरी हुई है, तो भी टेम्पररी पेन को रिड्यूस करने के लिए आप एसिक्लोफेनेक ले सकते हैं। फीवर है तो पैरासीटामोल देकर पेशेंट को स्टेबल कर सकते हैं।
Then reduce the nausea vomiting. तो नोजिया वॉमिटिंग जब होता है कि जब आपको वॉमिटिंग जैसा होता है, नोजिया फील होता है, तो बिस्मथ सब सैलिसाइलेट का ऑप्शन रहता है, एज वेल एज जो एवोमाइन कि मोशन सिकनेस के अंदर भी जो यूज़ होता है प्रोमेथाजिन की जो ओवर द काउंटर अवेलेबल रहती है। हेडेक रहता है पर्सन को, तो हेडेक के अंदर पैरासीटामोल भी यूज़ करते हैं कई बार, बट एस्पिरिन और आइबुप्रोफेन भी ऑप्शन है आपके पास। और समझिए कि आइबुप्रोफेन से ठीक हो रहा हो पैरासीटामोल, तो एस्पिरिन अवॉइड करे तो भी चलेगा। देन कॉमन कोल्ड, कि जब अचानक से कॉमन कोल्ड हो रही हो, एलर्जी के कारण कॉमन कोल्ड हो रहा है आपको, तो दैट टाइम या फिर रनी नोज के सिम्टम्स आ रहे हैं, तो उस वक्त FIRST AID KIT या फिर MEDICINE BOX के अंदर आप रखें सेट्रिजिन, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट के जो टैबलेट की जिसको हम सीपीएम की टैबलेट कहते हैं। फिर एलर्जी है तो उसके लिए भी same cetirizine as well as chlorpheniramine maleate. Vertigo की जब किसी को चक्कर आता है, स्पिनिंग होती है, चक्कर आते हैं, तो उसके लिए मैक्लीजिन की जो ओवर द काउंटर मिल जाता है। फिर डायमेनहाइड्रीनेट, ड्रामामाइन की जो ओवर द काउंटर्स मिल जाता है, या फिर आपकी ट्रीटमेंट चल रही हो और डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की है कुछ मेडिकेशंस, तो वो प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशंस भी आप आपके FIRST AID KIT या फिर MEDICINE BOX के अंदर रख सकते हैं कि जब आपको कोई वर्टिगो रिलेटेड प्रॉब्लम हो। देन एसिडिटी खास, कि एसिडिटी जो है वो कॉमन रहता है कई बार कि कुछ ऐसा खाने में आ जाए या फिर एसिडिटी रिलेटेड प्रॉब्लम हो, तो जो टैबलेट्स की हम बात करें तो रेनिटिडिन होती है, फैमोटिडिन है, तो ये मेडिकेशंस की जो histamine H two receptor blockers होती है, तो कुछ प्रिस्क्रिप्शन भी रहते हैं, कुछ ओवर द काउंटर मिल जाते हैं। तो आपको समझो कि ऑलरेडी प्रिस्क्राइब की हुई है फिजिशियन ने, तो वो मेडिसिन भी आप आपके MEDICINE BOX के अंदर अच्छे से रख दे तो आप रेगुलरली उसमें से आपकी मेडिसिन खा सकते हैं कि लाइक रेनिटिडिन हो या फिर फेमोटिडिन दिया हो, या फिर ओवर द काउंटर में देखिए तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया दिया हो कि जैसे ये डाइजिन वगैरह होता है, मागालड्रेट सिमेथिकॉन सस्पेंशन होता है, तो ये जो सस्पेंशन और सिरप वगैरह प्रिपरेशंस होती है एसिडिटी की, वो आप रख सकते हैं। फिर क्विक रिलीफ के लिए टेम्पररी इनो होता है, फिर सोडा जी के जो एफरवेसेंट पाउडर रहता है सोडियम बाइकार्बोनेट का, फिर पेंटोप्राजोल एंड रेबिप्राजोल या फिर ओमिप्राजोल की जो प्रिस्क्रिप्शन रहती है आरएक्स, कि समझो कि आपके डॉक्टर या फिजिशियन या फिर हेल्थ केयर प्रोवाइडर ने ऑलरेडी आपको प्रिस्क्राइब किए हैं, तो ये ज़रूर से रखें एसिडिटी के मेडिकेशंस। उसके अलावा over the counter non prescription diarrhoea के अंदर कि अचानक से घर पे किसी को डायरिया हुआ है और डायरिया के अंदर जो मेडिसिन्स या फिर जो स्टमक पेन होता है उसके कारण कि डायरिया और डायरिया के कारण स्टमक पेन है, तो बिस्मथ सब सैलिसाइलेट की जो पेप्टोबिस्मॉल करके प्रोडक्ट आती है, उसके अलावा लोप्रामाइड के टैबलेट आते हैं, फिर O R S solution and zinc tablet. तो ये एक ऑप्शन रहता है कि जो over the counter non prescription drug, even prescription drugs में हम देखें तो डायरिया के जो हमने लेक्चर बनाए थे आपके, उसमें बताया था कि मेट्रोनिडाजोल है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन है, वो सब भी हम पेशेंट को देते हैं कि जब उसको डायरिया होता है। फिर एब्डोमिनल पेन है या फिर आपके पीरियड्स के दौरान पेन होता है, तो period pain as well as abdominal pain के अंदर डाइसाइक्लोमिन की जो काफ़ी इफेक्टिव रहती है, तो वो आप फर्स्ट एड में रख सकते हैं। कॉन्स्टिपेशन है किसी को तो कोई भी लेक्साटिव या फिर परगेटिव की जो ओटीसी में मिल जाता है, लाइक कि कैस्टर ऑयल का इमल्सन है, तो पहले तो बेसिक ही ट्राई करने चाहिए कि कॉन्स्टिपेशन है तो ऐसा मत करिए कि डायरेक्टली आप कोई हायर मेडिकेशन लेते हैं। सबसे पहले माइनर मेडिकेशंस जैसे कि कैस्टर ऑयल इमल्सन है, तो उससे समझो कि ठीक हो जाता है तो आगे कोई टैबलेट्स खाने की ज़रूरत नहीं रहती, या फिर ये कायम चूरन है कि जो काफ़ी हर्बल प्रोडक्ट आती है, फिर उससे ठीक ना हो तो बिसाकोडिल के टैबलेट है, डॉक्यूसेट का जो टैबलेट आता है, डुल्कोलैक्स है, स्टूल सॉफ्टनर जो हम कहते हैं, फिर लिक्विड पैराफिन के जो इमल्सन्स, वो सब हम ट्राई कर सकते हैं कॉन्स्टिपेशंस के अंदर। और जो FIRST AID KIT या फिर जो आपका MEDICINE BOX है उसके अंदर ज़रूर से रखें। फिर समझो कि आपको होता है ड्राई कफ, तो बहुत सारे ऐसे एंटीटसिव जो प्रिपरेशंस होती है खांसी के लिए कि जिसके अंदर कॉम्बिनेशन रहता है डेक्स्ट्रोमिथोर्फान, डीकंजेस्टेंट, एक्सपेक्टोरेंट, एंटीपायरेटिक्स वगैरह के जो कॉम्बिनेशन वाले कफ सिरप्स होते हैं वो आप यूज़ कर सकते हैं कि जो इजीली ओटीसी पे आपको मिल जाते हैं over the counter to get the relief from the cough problem. और इस तरह से कफ हो तो आप ज़रूर से जब आप एक बार अपना डायग्नोसिस करवा के जो भी आपको प्रिस्क्राइब किए हैं ड्राई कफ या फिर वेट कफ के लिए, वो मेडिसिन भी फिर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो वो भी आपके MEDICINE BOX के अंदर आप इंक्लूड कर सकते हैं। Then ये एक ख़ास ज़रूरी चीज़ है कि स्किन बर्निंग, कि किसी भी तरह से अचानक से आपकी स्किन जो है वो बर्न हो गई, या कि देखो कि कोई पानी गर्म कर रहा हो, चाय गर्म कर रहे हो, खाना बना रहे हो, और किसी भी एक्सीडेंटली जब अचानक से स्किन समझो कि बर्न होती है इस तरह से, तो स्किन बर्निंग के अंदर काफ़ी जो फेमस है cream that is silver sulfadiazine, कि जो एपीआई जो हम कहते हैं एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, कि क्रीम के अंदर आप मेन चेक करिए एपीआई कौन सा है, इंग्रेडिएंट कौन सा है, कि सल्फा सल्फा सिल्वर सल्फाडायजिन का जो क्रीम आता है वन परसेंट, कि जिसके अंदर मेन सिल्वर सल्फाडायजिन होती है, और ये पावरफुल मेडिकेशन है, स्किन बर्न के अंदर काफ़ी जो है वो रिलीव करती है। As well as over the counter में ये बर्नॉल भी मिल जाता है कि जब किसी को बर्निंग हुआ है और उस वक्त स्किन को जो है वो प्रोटेक्ट करवाने के लिए ये भी एक ज़रूरी मेडिकेशन से FIRST AID KIT के लिए। उसके बाद ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशंस, ये खास कि ओ आर एस, कि आप ओ आर एस रखें कि जब भी इलेक्ट्रोलाइट पेशेंट के कम हुए हैं तो इलेक्ट्रोलाइट सप्लीमेंट्स के तौर पे, और समझे कि हाइपोग्लाइसेमिया जैसा हुआ है, एनर्जी पे लग रहा है कि एनर्जी काफ़ी कम हो गई है पेशेंट की, वीकनेस जैसा लग रहा है, थकान लग रही है, तो उस वक्त जो आपके FIRST AID KIT के अंदर या फिर MEDICINE BOX के अंदर ग्लूकोज पाउडर भी होगा, इलेक्ट्रोलाइट सप्लीमेंट्स होंगे जैसे कि ओ आर एस है, तो उससे काफ़ी हद तक फ़ायदा हो जाएगा कि पेशेंट को एनर्जेटिक फील होगा, कि जिसके कारण काफ़ी जो है वो फ़ायदा होता है कि जब इलेक्ट्रोलाइट्स जो होते हैं कि लाइक सोडियम क्लोराइड है, पोटासियम क्लोराइड है, सोडियम साइट्रेट और ग्लूकोज जब मिलता है तो उससे काफ़ी जो है वो एनर्जी आ जाती है। तो ये भी आप इंक्लूड करिए FIRST AID KIT के अंदर। फिर कैलेमाइन लोशन एक काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है FIRST AID KIT के लिए या फिर MEDICINE BOX के लिए कि कैलेमाइन लोशन। तो जब स्किन डिसीज कोई होती है, माइनर स्किन डिसीज, जैसे कि स्किन पे आपको रैशेस हुए हैं, स्किन रैशेस जैसा है या फिर इचिंग हो रही है, तो उस वक्त ये जो कैलामाइन लोशन है या फिर जो लैक्टो कैलेमाइन हम कहते हैं या फिर कैलेमाइन लोशन, तो स्किन प्रोटेक्शन का काम करता है। एक्सटर्नली स्किन ऊपर आप ये अप्लाई करते हैं कि जिससे काफ़ी फ़ायदा होता है। फिर जो ग्लिसरीन है, तो ग्लिसरीन के बेनिफिट्स ये है कि ग्लिसरीन जो है वो स्किन प्रोटेक्शन का काम करता है। तो माउथ अल्सर के कारण आपको बर्निंग हो रहा है आपको अल्स, माउथ अल्सर्स के ऊपर, तो ग्लिसरीन लगाने से काफ़ी रिलीफ मिलता है। Burning sensation on skin and dry skin, ये तीनों के अंदर ग्लिसरीन जो है वो आपको काफ़ी बेनिफिट्स देगा।
फिर बात आती है आयरन फॉलिक एसिड्स के टैबलेट्स की। तो आयरन फॉलिक एसिड है, विटामिन बी कॉम्प्लेक्स है एंड जो विटामिन डेफिशिएंसी जो होती है कि vitamin B complex forte with vitamin C capsule, तो जो बिकोसल्स हम कहते हैं, बिकोसिल के जो कैप्सूल्स, तो जब आपको माउथ अल्सर्स होते हैं, एनीमिया रिलेटेड प्रॉब्लम है, फटीग है मतलब कि थकान होती है, तो उस वक्त ये जो है वो आपके लिए काफ़ी बेस्ट ट्रीटमेंट रहती है कि जब आयरन फॉलिक एसिड के डेफिशिएंसी के कारण एनीमिया हुआ है, सेम आयरन फॉलिक एसिड या फिर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की डेफिशिएंसी से आपको माउथ अल्सर हो रहा है और जब आपके बॉडी के अंदर विटामिन्स की कमी है, आयरन फॉलिक एसिड कमी की कमी है, तो उससे जब फटीग होता है, थकान होती है, तो उसके अंदर भी ये काफ़ी बेनिफिट रहते हैं ये फॉलिक एसिड के टैबलेट। फिर ये मिथाइल कोबालामाइन पायरिडॉक्सिन की जो टैबलेट्स होती है या फिर folic acid and iron combination वाले या फिर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। फिर फर्स्ट एड के लिए पेन किलर जो स्प्रे आते हैं, बहुत सारे ऐसे अलग अलग ब्रांड से आप देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रीन पे कि जो अवेलेबल है मार्केट के अंदर, कि जो अलग अलग वेल नोन फार्मा कंपनीज उसको मैन्युफैक्चर करते हैं। तो जो पेन किलर के जो स्प्रे है, एज वेल एज आपको स्प्रे सूटेबल ना हो और ऑइंटमेंट यूज़ करने हो तो भी ये अलग अलग जेल या फिर ऑइंटमेंट्स अवेलेबल होती है कि लाइक आयोडेक्स एक ब्रांड है, कॉम्बीफ्लैम है, वॉलिनी है, एज वेल एज वोविनी है, वोविनी, वॉलिनी, मूव है, पेन केयर जेल, बहुत सारे ऐसे जेल्स होते हैं कि जो पेन किलर्स जेल्स होते हैं, वो आप ज़रूर से रखें first aid kit as well as medicine box के अंदर। फिर हेडेक, तो हेडेक के अंदर टैबलेट्स से बेटर है कि सबसे पहले समझो कि आपको ये जो बाम होते हैं कि जो ऑइंटमेंट हम कहते हैं उससे ठीक हो जाता है कि लाइक आयोडेक्स है, अमृतांजन है, टाइगर है, हिमालय के प्रोडक्ट्स होते हैं, झंडू है, बहुत सारे ऐसे वेल नोन जो फार्मा कंपनीज है कि जो डिज़ाइन करते हैं ये ऑइंटमेंट्स की जो हेडेक के लिए हम यूज़ करते हैं। तो in India some semi solid preparations also very popular in pain relief category to treat the headache. They are various balm, ointment, gels and they contain the pain relievers. उसके अंदर जो मेन कंटेंट होता है that is the pain relievers. तो ये कुछ आयुर्वेदिक होते हैं और ये काफ़ी फ़ायदा देते हैं हमें हेडेक के अंदर। तो जब इससे ठीक हो जाता हो हेडेक तो पेन किलर्स की ज़रूरत नहीं है MEDICINES लेने की, तो ये भी आपके फर्स्ट एड या फिर MEDICINE BOX के अंदर ज़रूर से इंक्लूड करें। फिर to keep the eyes healthy and prevent the dryness. कई बार क्या होता है कि जब काफ़ी हवा होती है, विंड, सनलाइट या फिर गर्मी के कारण या फिर एयर कंडीशनिंग के कारण, फिर ज़्यादा देर आप कंप्यूटर यूज़ कर सकते हैं, करते हैं या फिर रीडिंग करते हैं, मोबाइल स्क्रीन या फिर लैपटॉप, पीसी, किसी भी स्क्रीन के आप एक काम, काफ़ी काम करना पड़ता है, या फिर रेगुलरली आपको सीसीटीवी कैमराज वगैरह मॉनिटरिंग करते हो और टीवी स्क्रीन्स वगैरह देखनी पड़ती है, कंप्यूटर ऑपरेट्स करने हैं, तो उस वक्त क्या होता है, हमारी जो आइज़ है वो ड्राई हो जाती है। तो कार्बोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज के जो आई ड्रॉप्स होते हैं, कार्बोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज के ये आई ड्रॉप्स, तो ये आई ड्रॉप्स जो है वो लुब्रिकेशन का काम करते हैं, lubricant for dryness and irritation. तो कुछ मेडिकेशंस के कारण, हवा के कारण, air conditioning, computer screen use, इसी के कारण जब आंखें ड्राई हो जाती है या फिर इरिटेशन होता है आंखों के अंदर, तो उस वक्त आप समझो कि ये आई ड्रॉप्स यूज़ करते या फिर रात को सोते समय आप ये आई ड्रॉप्स लगाओगे तो भी उससे फ़ायदा होगा। तो ये भी आप, आप ज़रूर से रखें कि आपकी आइज़ की केयर करना ज़रूरी है, तो prevent the dryness of eyes और to keep the eyes healthy, ये एक ज़रूर से रखिए आपके MEDICINE BOX के अंदर। फिर ये एक ज़रूरी चीज़ है, that is sanitary pads that must be keep in medicine box. के MEDICINE BOX के अंदर ये चीज़ जो है वो कभी भी नहीं भूलना चाहिए कि, अ, सैनिटरी पैड ऑल्सो नेसेसरी। फिर FIRST AID KIT के जो मेडिकेशंस कि you can also keep the R X only, you can also keep the R X only prescription based medicines which are provide you based on the disease. कि आपको आपकी जो डिसीज है, कि समझे कि आप डायबिटिक पेशेंट है और आपको जो भी डायबिटीज़ के MEDICINES दिए हैं वो आप अच्छे से आपके MEDICINE BOX के अंदर रखें। एज वेल एज हाइपरटेंशन की जो हाई ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम है वो पेशेंट्स, चेस्ट पेन के जो पेशेंट है उनको भी जो प्रिस्क्राइब की हुए मेडिकेशन है वो रेगुलर लेना चाहिए और वो भी आपके, अ, MEDICINE BOX के अंदर रखें। यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शंस के medications, peptic ulcer related medications, उसके अलावा फंगल इन्फेक्शन हो, रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, ट्यूबरकुलोसिस है, हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है, आइज में इन्फेक्शन है, ईयर इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन, माइग्रेन है, तो ये सभी प्रिस्क्रिप्शन मेडिकेशंस की जो ज़रूर से रखने चाहिए आपके FIRST AID KIT या फिर आपके medicine box के अंदर। तो thank you friends for watching this lecture. ज़रूर से वीडियो को लाइक करिए, वैल्यूएबल कमेंट्स करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। PHARMAROCKS के जो लेक्चर्स होते हैं उसके पीडीएफ वगैरह PHARMAROCKS की ऐप ऊपर अवेलेबल है। तो अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से आपको डाउनलोड कर सकते हैं, और अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो गूगल प्ले स्टोर पर से डाउनलोड कर सकते हैं। ज्वाइन कर सकते हैं WhatsApp group nine four two six one eight zero three six WhatsApp helpline number है। सब्सक्राइब करिए चैनल, एक्सेस करिए study material, test series, video lecture on app PHARMAROCKS. So good luck and all the best.